Hello everyone, welcome to my new video of poem Hiawatha. तो बच्चों, हम इसकी पोएम की रीडिंग तो हम कर चुके हैं, एक्सप्लेनेशन भी मैंने आपको करा ही दी थी। आज हम इसके करेंगे word meanings and question answer. तो चलिए शुरू करते हैं। Let us start word meanings. First of all, first word is Red Indian. What is the meaning of Red Indian? Native Americans who were living in North America, or you can say old American tribes. Tribes, tribes बोलते हैं बच्चों जनजाति को, जो आदिवासी लोग होते हैं जो जंगलों में रहते हैं, है ना। तो वो अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका के जो आदिवासी थे प्राचीन काल में, पुराने समय में, तो उनका, उन्हें, उन्हें क्या बोला जाता था? Red Indian. और ये एक्सप्लेनेशन में मैं आपको बता चुका था कि इंडियन यहाँ पे क्यों आया था। तो रेड इंडियन होते हैं ओल्ड अमेरिकन ट्राइब्स। जो चलिए आगे देखते हैं। एक वर्ड आया था यहाँ पे बीवर। तो बीवर होता है स्मॉल रोडेंट। ये रैट जैसा ही एक एनिमल होता है जो कि beaver is a four legged animal. Four legged animal, इसकी फोर लेग्स होती हैं। ही लिव्स नियर रिवर, ये रिवर के पास रहता है। बीवर्स क्या बनाते हैं? लॉजेस बनाते हैं। रिवर के पास ही लॉज होती है पानी में ही इनकी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं it is a beaver's lodge, ये लॉज है बीवर की। यहाँ पे उसका हाउस है ये, ठीक है। ये कैसे ब्रांचेस का और मड का बना होता है, पानी के बिल्कुल बीच में बना हुआ है यहाँ पे। अब मैं इसका आपको इंटरनल स्ट्रक्चर दिखाता हूँ, अंदर से ये कैसा दिखाई देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर से तो ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, ब्रांचेज और मड का बना हुआ, उसकी गुफा सी बनी होती है। और अंदर ही अंदर यहाँ पे देखिए इसमें कितना मतलब कमाल का <clears throat> कंस्ट्रक्शन है। इसमें ड्राई प्लेस भी है, मिट्टी का बना हुआ। और यहाँ पे आप देखिए वाटर टनल बनी हुई है, है ना। इस टनल से बीवर्स जो हैं वो पानी में जाते हैं और फिश वगैरह कैच करते हैं, मछली पकड़ते हैं, खाते हैं। और यहाँ से वो वापस दूसरी टनल से, यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे बीवर एक वापस आ रहा है। और जब वो रहते हैं यहाँ ड्राई प्लेस पे वो रहते हैं। तो एक मतलब कमाल का एनिमल है जिसने यहाँ पे लॉज बनाई हुई है, एक हाउस बनाया हुआ है। What a beautiful lodge, है ना, beautiful house built by a by beavers. चलिए देखते हैं आगे। नेक्स्ट है बच्चों विगवैम। विगवैम होता है Red Indians hut. Red Indian जो झोपड़ी में रहा करते थे, जो कोनिकल शेप आप देख सकते हो, कोन जैसी शेप है बिल्कुल, मैथ्स में आपने कोन देखा ही होगा। तो उसकी जो ये हट है उसे क्या बोलते हैं? Wigwam. Next is beasts. Poem में एक वर्ड आया था बीस्ट्स। तो बीस्ट्स क्या होते हैं? बीस्ट, बीस्ट होता है बच्चों big four legged animals. For example lion, बड़े एनिमल्स होते हैं लॉयंस, टाइगर, है ना, पैंथर। तो वो बीस्ट होते हैं, बड़े बड़े एनिमल और फोर लेग्स होती हैं उनकी। तो लॉयन भी एक बीस्ट होता है।
और नेक्स्ट है weaver birds weaver birds nest. आप देखिए कितना ब्यूटीफुल, कितना सुंदर उसने यहाँ पे नेस्ट बनाया हुआ है। और कलाकारी देखिए, यहाँ पे नीचे से भी एंट्री पॉइंट होता है और उसकी बैक साइड में भी एक होल है, है ना। तो यहाँ पे रहने के लिए वो तिनका तिनका जोड़कर जो है वो बर्ड्स जो है अपना नेस्ट बनाते हैं। नेक्स्ट है रेनडियर। तो रेनडियर क्या होता है बच्चों? A reindeer, reindeer is a deer with large horns, जिसके बड़े बड़े सींग होते हैं। एक ऐसा हिरन, आप इसमें कंफ्यूज हो जाते हो, कुछ लोग इसे कहते हैं बारह सींगा, तो बारह सींगा तो स्टैग होता है। रेनडियर जो है वो बर्फीले इलाकों में पाया जाता है और ये हिरण की ही एक प्रजाति है जो कि बहुत तेज़ी से दौड़ती है, बहुत तेज़ दौड़ते हैं। एकॉन्स, एकॉन्स होते हैं the fruit of oak tree. बच्चों ओक ट्री पे जो फ्रूट्स लगते हैं वो एकॉन होते हैं। ये स्मॉल नट्स टाइप के होते हैं, नट्स, नट्स बोले तो जैसे डफ नट हो गया, मूंगफली हो गई, है ना, ग्राउंड नट और आमंड्स हो गए, तो वैसे ही ये नट्स टाइप का एक फ्रूट होता है, ओक ट्री का फ्रूट होता है और ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। It is a, it is an acorn, ये एकॉर्न है और इसे स्कल्स जो है वो खाती हैं, जो गिलहरी है वो इसे खाती है। Timid, timid to show fear, डरना, डर की अनुभूति। आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप डॉग को देखिए, इस डॉग की पिक्चर को देखिए, ऐसा लग रहा है कि डॉग किसी से डर रहा है। ये बच्चा भी थोड़ा डरा हुआ, फियरफुल लग रहा है, है ना। और ये टॉम एंड जेरी है, जब जेरी उसे गुस्से में उसकी तरफ आता है तो यहाँ पे देखिए टॉम जब गुस्से में उस जेरी की तरफ आता है तो जेरी भी थोड़ा डरा हुआ सा लग रहा है। तो timid, timid, timid means to show fear, डर शो करना। और ये तो आप देख ही सकते हो, it's a squirrel with acorn, it is eating acorn, ये खा रही है एकॉन्स को। एकॉन्स होता है फ्रूट ऑफ ओक ट्री। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, लास्ट वर्ड मीनिंग है swiftly. Swiftly to run fast, speedily, तेजी से चलना। देख जैसे बच्चा जो है वो तेजी से चल रहा है। तो ये पोएम में वर्ड आया था कि why the reindeer run so fast so swiftly, वो इतना तेजी से कैसे चल लेते हैं। तो swiftly means fast, to run fast, तेजी से चलना। नेक्स्ट जो वर्ड है, नेक्स्ट हम करेंगे Question answers. तो इसके फोर क्वेश्चंस हैं, तो वन बाय हम वन बाय वन करेंगे, उसे देखते हैं। फर्स्ट है who was Hiawatha, Hiawatha जो था वो कौन था? तो बच्चों हिवाथा आपको पता ही, आपने पोएम पढ़ी है। Hiawatha was a young red Indian boy, वो एक यंग रेड इंडियन बॉय था। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, who was Nokomis? तो नोकोमिस कौन थी? तो Nokomis was Hiawatha's old grandmother. आपके चैप्टर की, आपकी पोएम की स्टार्टिंग में ही नोकोमिस का इंट्रोडक्शन है। Nokomis was Hiawatha, Hiawatha's old grandmother, बूढ़ी दादी अम्मा थी हिवाथा की।
और what did he, यहाँ पे ही है Hiawatha, what did he learn learn about birds, what did he learn about birds. तो बच्चों लर्न उसने क्या सीखा, लर्न मीन सीखना, तो उसने बर्ड्स पक्षियों के बारे में Hiawatha ने क्या सीखा था। He learn the language of birds, उसने बर्ड्स की लैंग्वेज सीखी। Their names and all their secrets, उसके उन सब उसे सभी पक्षियों के नाम पता थे, सभी पक्षियों के नाम उसे पता चल गए थे। एंड ऑल देयर सीक्रेट्स, और उनके सभी राज पता चल गए थे। कैसे राज, कैसे secrets, such as how they build their nest, कैसे पक्षी अपना घोंसला बनाते हैं, अपना नेस्ट बनाते हैं। Where they hide themselves during winter, और विंटर सर्दियों के समय वो कहाँ चले जाते हैं, कहाँ छिप जाते हैं। बच्चों मैंने आपको आज लाइव क्लास भी ली थी तो उसमें बताया था आपको कि कुछ बर्ड्स होते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स, जो माइग्रेशन करते हैं, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे चले जाते हैं जब वेदर में क्लाइमेट में चेंज आता है। कुछ बर्ड्स जैसे इंडिया में रहते हैं, जब यहाँ पे सर्दी होती है, विंटर्स आती हैं, तो वो यहाँ से गर्म इलाकों में चले जाते हैं, है ना, ऐसे, ऐसी कंट्रीज़ में चले जाते हैं जो जहाँ पे जो वेदर है वो हॉट होगा, गर्म होगा, ठीक है। तो देखिए कमाल की बात है, बर्ड्स होते हैं, इनका छोटा सा ब्रेन होता है, फिर भी वो इतने किलोमीटर का सफ़र करते हैं, इतने किलोमीटर की जर्नी करते हैं विदाउट एनी मैप। उनके पास कोई मैप भी नहीं होता, कोई रडार भी नहीं होती, अपने छोटे से ब्रेन के पे बेस्ड वो देख लिए, देख लीजिए इतनी लंबी लंबी जर्नीज करते हैं। और फिर वो जब वहाँ पे ठंड होती है तो वो वापस भी आ जाते हैं। तो these are called migratory birds, ऐसे बर्ड्स को बोलते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स, जो माइग्रेशन करते हैं, they travel from one place to another. Last question is what secrets did he learn about beasts. उसने बीस्ट्स के बारे में कौन से सीक्रेट सीखे थे, कौन से फैक्ट उसे पता चले थे। तो बीस्ट होते हैं बिग एनिमल्स, बड़े बड़े एनिमल्स, लॉयन, टाइगर वगैरह। तो ऐसे ही उसने जानवरों के बारे में क्या देखा, he learn how the beavers build their lodges. Beavers जो हैं वो अपने लॉजेस, अपनी जो लॉज है, अपना जो हाउस है वो कैसे बनाते हैं। वेयर द स्कल्स, स्कल्स बोलते हैं गिलहरी को, where the squirrels, S Q U I R R E L S, squirrels hide their food. वो अपना फूड, अपना फूड क्या होता है स्कल्स का, अकॉन्स, अपने अकॉन्स वो कहाँ छिपाते हैं, कहाँ हाइड करते हैं। How the reindeer run so swiftly, और रेनडियर कैसे इतना तेजी से दौड़ लेता है, इतना तेजी से स्विफ्टली जो है वो मूव करते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं। And why the rabbit is so timid, और खरगोश जो होते हैं, रैबिट्स जो होते हैं वो इतने ज़्यादा टिमिड क्यों होते हैं। आपने भी देखा होगा कि कहीं पे खरगोश है, वो कुछ खा रहा है, जैसे ही आप उसके पास जाते हो वो दौड़ जाता है, एकदम से भाग जाता है डर के। तो वो इतने ज़्यादा टिमिड क्यों होते हैं? तो उसे ये सभी सीक्रेट्स Hiawatha को पता चल गए थे बीस्ट्स के बारे में। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। Thank you बच्चों, बाय बाय।